हरे कृष्णा श्रीमात भगवत गीता जशी आहे तशी अध्याय दूसरा अध्याय चनावा हे सांख्य योग अपलें सवी चाईस पडंत स्वा चनाव शाले अज पंझी चाईस आवा श्लुक वाचना रहोथ त्या दी स्रील प्रवपाधाना प्रार्थना करूया हे स्रील प्रवपाद आमी बगवद गीता हा ग्रंत वाचुन सम्दुन गेनाचा प्रयत्न करिता होग त्या सक्यम्माला आशिर्वाध्या धन्यवाद प्रवबाद त्राइगुन्य विशयावेदा, निस्त्राइगुन्य भवार्जुना, निर्द्वन्द्वो, नित्य सत्वस्तो, निर्योगक्षेम, आत्मवान, आत्मवान. तर भगवन्द, अर्जुनाला, एके चाई सावेश लोकात मंद ले कि असल जे भक्तिमार्ग मिक्तुला सांगतों आहे, त्या मदे जैन्ची बुद्धी दुरूड निश्याई जैन्चा धिया ही एक आहे, पन बुद्धी लानेक फाटे फुटले आहे, ते डर्मानी टुरू जैन्ची चर्चा 22 से 27 मदे के लिए है, पन बगवन्द मंद वेदान मदे अनेक विषय याई चर्चा है, तर मग आम द दर्शना है, वेदान मद्ला प्रामुखत हता है, तो बगवन्द मंद वेद प्रामुख्याने भवतिक प्रकृति चा तीन गुनां से विवे याच वर्णान आहे अर्जुना या तीन हुणां चा पली कड़े तू स्तीत हूँ, सर्व द्वंदु आहे तेंचा तून तू मुक्त हूँ, आणी लाभ आणी रक्षन याँचा कार्जी तून मुक्त हूँ, आणी आत्म परायन हूँ सब्वे शब्द है ते अतिश है, महत्वा चे आहे तर नीट पने समझुन गिविया जेने करून आप लेला है हाशलो का है तो नीट कड़े तर प्रामुख्या ने जे वेदा है, त्रे गुन्य विशया वेदा, वेदान मदे तीन गुन, प्रकुरुती चे जे तीन गुन आहे पड़ मंजे आचा असा आर्थ नहीं है कि केवल वेदान मदे एवड़ाच दिलेला है असा नहीं, लोका ना काय बट्टा कि हाशलोक बास्ता दानी ते मन्टाथ कि इथे निश्त्रय गुन्य भगवन्त मन्टायाथ मंजे तीन गुनांचा पली कड़े जा असा मन्टायाथ पड़ वेदान मदे तो तीन गुनांचे चर्चा है, मां आमी कसका है यह यह तीन गुनांचा पली कड़े स्थीत भाईचा, आमाला काई है समझत नहीं, तर मनों प्रवपाद अपलेला इथे तात परियाद समझता है कि यह जे तीन गुनांचा अतीत होनों जे आहे, तेही कुछे दिला है, वेदान मदे च दिला है, मांजे वेदान मदे तीन गुनांचे वेगवेगे प्रभाव, तेहचे सगी वीवेचन दिला है, वर्नन के ला है, और वेदान मदे च पुर्चा भागा मदे, असा सम्झत नहीं सांगित ला है कि यह तीन गुनांचा अतीत वादे श्ती तो भक्तित सलग न हो तर वेधान मदे ज़ा करमकांडां राण ना है तीन गुनां चा नुसार कारिया करायला ज़ा शक्ता आगित्ला यह तर वेधान मदे तो कार्मकांड वीभाग फाल तुम अड़कुन नकोष्ण वेधा प्रचंड रहे तू करमकांड वीभ वेदान मदे एक आत्मत न्यान दिलेला है, जा भगाला काय मंटले जाता, उपनिश्य दिया न्यान, तो तुझा चित्त गुंत हो, असा भगवंता ना संगाईचा आहे, तर केवल कर्मकांडा मदे अड़क लेले लोक यहांची चर्चा भगवंता नी बेचाईश्ते मदे केलिया है, पन जो खराब बुद्धिवान है, त्यानी मात्र यहां कर्मकांडात अड़कू नाए, मौनों आश्लोक भगवंता सांगता है, तर व्याज देवान नी सगे वेद वगरे संकलित केले, त्यान अंतर सार रूपा मदे त्यानी वेदान्त सुत्र लीला, तर वेदान्त सुत्र यामद याज़कर छोटे-चोटे-चोटे शे श्लोक आहे तीन-चार सब्दान्से एकत्र से अनि मौने ती वचे रूपा, सुत्र आहे ता ऐनी खुब्द कठीन हें त्या अनि श्रीमत भागवतम्त अनि वेदान्त सुत्र जी लीला है, तैसा है चाहिक सब्सक्राइब भागवग अंचो आए यह सबी norm ऑदल ंंगे सब्सक्राइब on the रुप्ताइबाग सब्सक्रेसे करेडिय jeśli मैंसे इसमयटाने अभगवघाभगी गी अधाले Celtics ऑंचों तर भिदाना दीडिया अधा पिल दूsm や टैया भक्ति नेज तुम्ही भगवंताना जानों शक्ता। यहां सगले वेद आहे तेंची रचना इतके सुरे कृत्या के लिया है कि आपन सगे बद्ध जीव आहोत ते भगवंताना सुडून या जगतात आलो आहोत। नेज रआमले आहे थे जीव आहे ते असे जीव आहे त्याना भडू हलू हलू मार्गदर्शन करून आतमध ज्याना चास्तिती परियंत जाईप रहना वेद चुछ फ्रीद करता थर्षाइट करता है वेदान मदे जीवातमा जो है बद जीव इंद्रेतरुपती चा कामने ने आले ला जीव तेला तेला मार्गदर्शन दिलेला अस्ता, यह जीवा ची आसकती कुठे आहे, त्यानि भगवनतान पशन तो वीमुख जाला है, त्या निया आहे मला स्वामी बनाईचा है, इंद्रेतुरुप्ती कराईचे, त्या वेदान मदे मार्गदर्शन आहे, कि यह जीवान नो तुम्हा पालन कराईचे, तो यह जीवान आहे, तो वेदान पालन करों तो वेदान पालन करों। वेदान आहे चाहा पालन करों। वेद भगवान्तान कड़ू नालेत अनि हाँ जिव इंद्रे तृप्ती चा काम नेनेका होई ना वेदान ची आध्नया पाढ़तों अब रत्यक्षपने हाँ भगवान्तान चा आध्नया पाढ़ात असतों त्या आध्यां चा पालन के लामने जीवात मा है, त्याचा कर्मशा हलू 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 विकास वुतू, तह अशी वेदांच Given the उत्या स्तारावरन प्रगती वर्वर् वर्वर् vad जाते। ة, tokyndis भोते एक तमोगुणी व्यक्ति आहे, तो वेदानमदल दिलेले लजे तमोगुणी नियम आहेत। तो ते पालन करतो तो प्रगत होतो आणि हडु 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 तो रजोगुनात येतो आता रजमनात अलेला व्यक्ति आहे, तो रजोगुणी नियमान छे पालन करतू. अनि हडु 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 प्रगति होते तो सतोगुणा प्रयांती तो. सतोगुणात अलेला जो मनुश्या हे, तेहाला हडु हडु समझाल लगतो हे, कि इंद्रीय भोख जातो है, इंद्रेत्रप्ती बुद्ना करमकाण इंद्र्च करतो है. इंद्रीय भोग व्याद त्यानिक है कायम सुख मेध नहीं तो खञाल थानों बंगुर आहे, अशरी दिने त्याला थादू हड़ ध्न्यान प्राप्तवाय तवी अस ज्यान आए तेला मंतल़ जाताकि वह ज्ञान उपनीशयतीक ज्ञान असतों तैला अंकिन अंकि ज्यान होतों कि ये जगत आए ते दुखक खाचा ह ठीकान आए आणि असद ज्ञान तेला समझायला थोड़ थोड़ उपभोगाग चा दिशेला तेची जी वृत्ती कल आहे तो कमी होतो आणि यहाद ज्ञान प्राप्ति कड़े तो आकृष्ट होतो तो वैदिक शास्त्र अशिर अचिली कि सकाम कर्मी व्यक्ति आहे तो सुद्धा वैदि यहाद में धर्माने वागा, धर्मिक नियमांच पालन करा असव चारा आणि मनुष्च यहाद महने तो नहीं कर्मकरतो अर्थ पाइसा प्राप्त करतो, मोग्क्ष हैं गुट्दिकरतो तो अर्फ पूर्थ्ति करतो अर्था न किसी सकाम पूतृइट। जस्ट्धारिपा Gospel अर्जुनाला के जरीबेदान मदे या तीन गुणार्ण या इनू भागत, वेदान मदे या तीन बुनाज्व भागे, तहक् Filipino आकर्शित हुनो थे तुन स्विकार काि कार्म, श्द्री तुम भागत, दिथे हुनु अधी पन चर्चा केली होती कि अनेक सारी द्वन्द्व आपले जीवनात एतसता शुख दुख जय पराजय थंडी गर्मी अशी सगडी हां जो व्यक्ति द्वन्द्वा मदे अड़कुन रहात नहीं तर तैची प्रगती होते पन जार द्वन्द्वा मदे अड़कुन रहाईला तर तो उंटी ही योग पद्धति आहे तैचा तो नीट पने योग पद्धति चा पालन करू शकत नहीं आपन जांडल भाई जे कि सुख दुखा है लाभ हानिया है तर आपले जिवनात सारको होता चराना रहा है तर या दोन्नी अवस्तान मदे या द्वन्द्वान मदे जहां मनुष्य स्थीर रहा तो ते हुआ तो योग नीट पने करू शकतू योग वंजे नयुद्टान चा संतुष्ती शाटी कारिया है तो करूट शकतो हाज दोन्नी अवस्ता दी भीतक जांगर द्वन्द्वां मदे तो चाहित जहा हो हिलने तर यह उन्हां लाभ जे कर दोन्ना 26 से कि हिइःस। स्विली जवल स्वाइम्पाक करते अशी आपन बरी शी उदार न आडिपन वाचली आहेद तर अशा आचारे समझतात कि जितको अपले जिवनात आवश्य काये ते उड़ अपले ला सहन कराला तयार असल पैजे उगाज जाश्ती चे तपस्या उणाज जाओ न उभराईचा अशा तपस्ये कही गरज नाईए तर असल समझतात जाचा कि द्वनद्व सहन करने मदे मनात जे वाइट विचार येता आति विचार पन शहन करने जे तया विचारान कडे दुरलक्षा करने वहे सुदिद्धा द्वनभवी सहन किरने यह उनते मधए अवह इत हो तर भगव्नतère मतायाइद कि नीर द्वन्धव तु द्वन्द्व रहीत रहा, और कि बुड़े भगवंदा नी दूसरे वड़ित मंचले है, नित्य सत्वस्थ, नित्य सत्वस्थ, नित्य सत्वस्थ, मैं जे भगवंदा मंचले है कि तु जीव आहे, मैं जे तु जीव आहे, तु जीव आहे, जीव आहे, जीव आहे, अत्मा जानून जी भौटिक जगत आए वस्तून कड़े आत्मा है त्यानी आसकत भाईच नहीं तो असा मार्गदर्शन केले जाता नित्या सत्वस्त आत्मा आहे द्ञान घेवुन जगन तर यह सटी एक असा प्रवपात प्रवचनात उधारन देतात कि आपन जहां रातरी जोगतों और कदी-कदी आपलेला स्वपन पड़तात तर स्वपना मधे आपन अत्ताच एक जे स्वपन बगतों तो त्याचा आदी मी किती तरी स्वप स्वपन बगत लेले आपन आत्तायाक्षन माला फत्त ऑफट विरुपुजरेश इकत स्वपन धिस्टाए अजितात पुरवीच स्वपना मी विश्रून जहे थितीं! उसके भ्रवच भ्म स में गाषन, छो ईकतुर पिरुरुजरेश जवन जाकतों घाटायाblowing Mr. आपन मी काय करता है, मária ही स्वपण बकतना, मी पूर्न हम reproductive, माला सभट बढा प्राय है कि छे Samor भुक्तिय में अचिता है, तो सच यह उदार नावरून आपन समगड़ बही है, आपन सकता ही है. तो यह भौतिक जगतात आत्ता परंत करोडों जन्मत यह गेत लेले हैं, और प्रत्यक जन्मात जे कई शरीर रापता जला है, त्या शरीरात तो पूर्ण बने, मैं जो आत्मा है तो मगन जलो है, आणि स्वताला शरीर महनून मागूनस मी जगत आलेले हैं, तर मा जस अपन य शरीर मानूनात जगत होतो, तो इथे भगवन अर्जो नाला मन्टायात नित्य सत्वस्थ, मन्जे कहा है, तो जानला पाईजे, कि मी आत्मा है, और ही जी कही दुवन्दु आहे, कि जीवनात ये तो चरहना रहे, त्यात मला अड़कुन पड़ाईच नहीं है, जस आपन व अटिक स्तारावर असले कि अशेका ही 200 भगना ची वृत्ति यसते वर्ध्य, द्वन्द्व करनेची, द्वन्द्व मदे जगनाची वरुत्ति यसते अडि त्या मुझे अचे द्वन्दु आज़के विचार सार्के मना त आले मुझे हाच आंगुलातो वाईट, यह घ्या नियमी आत्मा है, या ध्न्यानात तु स्तीर हो, पुड़े भगवन्त मंदा है निर्योगक्षेम, निर्योगक्षेम, यह मदे जर शब्दशा अर्थ तुम्ही बगित ले, तो त्या दिले लावानी रक्षन यांचा विचारातून मुक्त, तर भगवन्त अर्जोनाला मंदा जायद कि जे तुजा कड़े नहीं है त्या गोश्टी प्राप्ता करने है खूब जास्त लालसा कराईचि आवशक्ता नहीं है, योगक्षेम, योग मंझे का है यह अर्थ है जोडने, मैंझे माला अनिखिन माजा करे यह वस्तु जोडाईचा त्या वस्तु जोडाईचा खुब सारे वस्तु हवे आथ हवे आथ अशे लाल सास्तेव का लोभी वृत्ती हैंची कही आवशकता नहीं आणी शेम या शब्दाचा है अर्थ रक्षन तो माजह करे चांख ही गोश्ति आएथ क्रचंड चिन्द करनेंची कही आवशकता नही हlingen आए तो खुब आशकता वहलए मैं तो आशकता आये आशसकता नहीं यह आशाकती नहीं करत जाओं तितक त्या वस्तुन ची आपन आसप्तबन होतो और त्या वस्तु अंच टिकुन ठेवन्यास ची ही भावना आपला लेएते और अपली व्रुक्ति का होते अनावश्य गोश्टी है त्या आपन गोळा करत रहातो और मनों समझावला जाता कि अशा खूप सारे गो ग्रसीत हो जास्ती जास्त शारेडिक स्तरावर रहू वनों प्रवपाद अपलेला कही प्रवचे नाम देवन्टात कि डू दो नीडफूल अवश्य का है त्या गोश्टी इंचा अपन स्विकार कराईचा पन चिंता काजी कराईची नहीं दैते श्यवट चा शब्दा है आत्मवान त्या बदल अर्थ बगितला तदिला है आत्मपरायण आत्मपरायण मन्जे जा व्यक्ती सचित भगवन्तान मदे लाग लेला आहे तो आत्मवान अस्तूर तर अशा प्रकरे भगवन्ता उपदेश देता है निर्योगक्षेम जे ब्रह्मचारी जीवन जगता ह तर ते पूर्न पने भगवन्तान वर अवलंबुना है अणी एक चार अश्रमां अश्रम जे आहे त्या तला एक अश्रमा है गुआस्ट अश्रम ते आमधे आपन धन अर्जीत करते तो पैसा कमवत अस्तू तो गुआस्ता ने शुद्दा खूब सारी चिंता करूने आपन जीवान भार फक्त पैसाज गोडा करत रहें नो बगवंदान ची भक्ति केली नहीं, तर का होईल, एक दिवस असाईल आपन ठपकन मरूं जाओ, आणि इजी संपत्येती शकली आपलेला, इथे चोड़न द्यावी लागेल, आणि मग आपन मनुष्य जिवनाचा योग उप्योग केला नहीं असा होईल, आणि आपले सार्खे दुरुदय भी आपन चाशू, आणि मनुद मंतला है कि मनुष्य ने हे पन पाईजे, ते पन पाईजे, हैचे खूप लोभी, भृत्ती, नसा भी तैचा कड़े, आणि जे आहे तहाची प्रचंड चिंता है, कस रक प्रचंड करूँ यहाची फार्षी खूप चिंता कराईची कही आवशकता नहीं, डू दर निडपुल आवशकता है ते उड़ा करावा, तर यह जे ब्रह्मचारिया है, जवान प्रस्त जीवन जगनारिया है, तर यह सन्यासी है, तैंचा खाने पीन्याचा सम्मझ से बद फिडिल काईचा जर अवकानारिया प्रश्न पड़ लाया तर काई उत्तर दिला जाता है कि है सग्रेटिया है तने कही करता है भग्वंतां चीए, भक्ति करता है तो पुर्ण एट दियान गान्या कार्या मदे यह लाध लेला है, तैंचा ध्भान ते को शाया है लोको आत् विष्चा इता नियुक्त अकिणगीं आगले है, असे भगवनता ओपिधन करता है तरह सार्व जीव मातरान आ treating तो जे बगवन्तां ची सतत भक्ती करता है, तो त्यांचा गर्जांची काई जी बगवन्त गेनार नाहित का नकिज गेती, आनि बढ़ो भगवन्ता बंटा है अर्जुनाला कि तु आत्मवान पन हो, तर पंचे चाई से व्याश्वया श्लोका ची जे वीविधा शब्दा है त्याचे अर्था पन निटपने या भगात जानन घेतले है, अता पुडचा भगात आपन या पंचे चाई सावश्वया श्लोका चा तात परिवाश्ना रहोत, श्रीमत भगवत गीता की जाए, श्रील प्रभुपाद की जाए, हरीबोई